साथियों नमस्कार, कैसे हैं आप सब लोग? मज़ामा केम छो, कसा आहेस? आप सबको जय श्री राम, जय हनुमान जी की, जय खाटू श्याम जी की। साथियों आज हम पढ़ने वाले हैं section 111 organised crime को, मंजे संगठित अपराध को। पढ़ोगे भाई? सबसे ऊपर लिखो जय श्री राम, जय हनुमान, जरूरी है लिखना। लोग कहते हैं कि भाई पढ़ाई करो, पढ़ोगे लिखोगे बनोगे गधे, पर अगर भगवान साथ है उसके बाद <laughs> पढ़ोगे लिखोगे तो बनोगे नवाब। पर नवाब का मतलब वो नहीं है कि हमारे को नवाब ही बनना है। नवाब मतलब ऐसा व्यक्ति जो समाज का भला कर सके, खुद का भला कर सके। तो section 111 जो है ये डिफाइन करता है organised crime को। अब इसके लिख लो हेडिंग आप। अब क्राइम तो क्राइम है भाई, तो ये अलग से कैटेगरी क्यों बना दी कानून में, ये तो डाउट है भाई। आप kidnapping कर रहे हो, आप robbery कर रहे हो, हालांकि robbery को लेके यहाँ वर्ड लिखा हुआ है डकैती, बट इंग्लिश वर्जन जो है उसको मान्य माना जाएगा in case of conflict robbery. तीसरा है vehicle theft, चौथा है extortion, पांचवा है land grabbing, छठा है contract killing, सातवां है economic offences, आठवां है cyber-crime, नौवां है trafficking of persons. इसके अलावा drugs में डील करना, weapons में डील करना, इलीगल services में जिसको वर्ड दिया गया है यहाँ पर illicit services में डील करना, illicit goods में डील करना, human trafficking करना फॉर prostitution और for ransom by a person और by a group of person. Clear है? और ऐसा ऑफेंस या ऐसी एक्टिविटी जो है वो कंटिन्यू रहनी चाहिए। और इसके अलावा या तो वो gang ये काम खुद कर रही हो या उसके बिहाफ पर ये काम किया जा रहा हो जिसमें violence, जिसमें intimidation, जिसमें coercion, जिसमें अदर unlawful मीन्स जो है वो यूज़ हो रहे हैं डायरेक्टली और इनडायरेक्टली, ताकि अल्टीमेटली इन सब आपराधिक गतिविधियों करके financial benefit जो है कमाया जा सके। तो उस तरह के क्राइम जो है यहाँ पर संज्ञान में दिए गए हैं as a particular term that is known as organised crime और संगठित क्राइम। तो जब भी एग्जाम में क्वेश्चन आएगा उसमें डायरेक्टली जो है क्वेश्चन आपके आएगा कि भाई What is organised crime, तो आपको यही की डेफिनेशन जो है लिख देनी है। क्लियर हो गया आपको? इसको समझने के लिए सबसे बेहतरीन जो आपको सामने एग्जाम्पल है वो एक पिक्चर का है, जवान, शाहरुख खान जी की पिक्चर है, जरूर देख लेना भाई इसको। उसमें एक ट्रेन को जो है रोका गया था, क्लियर है, और अल्टीमेटली जो है पैसे मांगे गए थे, बट वहाँ उनका ऑब्जेक्ट अलग था जो पिक्चर में दिखाया गया, बट अल्टीमेटली अगर उस कंसर्न ग्रुप को अगर देखा जाएगा तो it will be termed as the criminals committing the organised crime. Clear हो गया आपको? अब तो सिंपल हो गया ना चीज़ समझना, सीन देख लेना, उसके बाद दोबारा पढ़ना इस चीज़ को, क्लियर हो जाएगा आपको। अब वो स्थिति कैसे भी हो सकती है, चाहे वो kidnapping से हो, चाहे वो robbery से हो, चाहे vehicle theft से हो, चाहे वो extortion से हो, चाहे वो land grabbing से हो, contract killing से हो, economic offences से हो, cyber-crime से हो, या trafficking of person से हो, ड्रग डीलिंग से हो, वेपन से हो, illicit services से हो, या prostitution से हो, या ransom के लिए कोई वो एक्टिविटी की जा रही हो। क्लियर हो गया आपको?
For the purpose of this section, अब इसको और समझने के लिए इन्होंने डेफिनेशन दे रखी है यहाँ पर organised crime syndicate की। ये एक ऐसा ग्रुप है जिसमें दो या दो से अधिक लोग होंगे। तो रिक्वायरमेंट क्या है कि there must be two और मोर देन टू पर्सन जो कि एक्ट कर रहे हैं इन कॉलिजन या एक्ट कर रहे हैं in collusion but singly. Clear है? एज ए syndicate और as a gang including in any continuation of unlawful activity. इसको समझने के लिए छोटे से बात भाई दिमाग में सेट कर लो कि दो या दो से अधिक लोग, क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी होती है ना, तो दो या दो से अधिक लोग जिसकी जो यूनियन है उसको हम कहेंगे syndicate to commit the organised crime, जिसको हम कॉमनली जो है gang भी कहते हैं, जिसका ऑब्जेक्ट क्या है to continually committing the unlawful activity. या तो वो singly जो है कमिट करें इसको या jointly जो है कमिट करें। यहाँ थोड़ा कन्फ्यूजन है। singly मतलब एक जना काम कर रहा है और बाकी जने जो है घर से देख रहे हैं बैठ के भाई क्या लाया है ये करके ये चीज़, ठीक है जी। और jointly मीन्स सब अपना अपना सहयोग कर रहे हैं, कोई इसको एंट्री करने में हेल्प कर रहा है, कोई जो है बंदूक सप्लाई कर रहा है, कोई जो है चाकू सप्लाई कर रहा है क्राइम कमिट करने के लिए, कोई cyber-crime के जरिए जो है इसको सहायता पहुंचा रहा है। तो कुल मिला के सबका अपना अपना योगदान उस क्राइम में हो सकता है या कोई उस क्राइम का बेनिफिशियरी भी हो सकता है। क्लियर है? तो उस सिनेरियो में हर तरीके से पार्लियामेंट ने यहाँ पर चीज़ों को इंक्लूड कर दिया है। अब कॉन्टिन्यूइंग unlawful activity क्या है उसको हम समझ लेते हैं एक बार, क्योंकि टॉपिक काफ़ी बड़ा है। अगर किताब से पढ़ोगे तो नींदें आ जाएंगे भाई, उबासियाँ भरोगे। तो थोड़ा सा अपने को मनोरंजन करते रहना है और चीज़ों को जो है पढ़ते रहना है। इसमें क्या है कि ऐसी एक्टिविटी है जो कि प्रोहिबिटेड है बाय लॉ, तो हर एक्टिविटी लॉ प्रोहिबिट करता है जो अनलॉफुल है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात कि जो एक कॉग्निजेबल ऑफेंस होगा जो कि पनिशेबल होगा with imprisonment of three year और मोर, जो कि कोई व्यक्ति करेगा इधर singly और jointly और as a member of organised crime syndicate और on behalf of such syndicate in respect of which more than one chargesheet have been filed before a competent court within a period of 10 year and that court has taken the cognizance of such offences including the economic offences. तो कुल मिला के एक चीज़ और यहाँ पर क्लेरिफाई कर दी है पार्लियामेंट ने कि वो जो एक्टिविटी आपको बताई गई है वो कब मानी जाएगी अनलॉफुल कॉन्टिन्यूइंग एक्टिविटी की, जब कोई एक्टिविटी प्रोहिबिटेड है, जो कि मैंने आपको ऊपर बताई है अभी एक्टिविटीज़, और उनको जो आप जो है दोबारा दोहरा रहे हो और उसमें से एक एक्टिविटी आप पहले कर चुके हो जिसके संबंध में आपके खिलाफ चार्जशीट है, तो उस सिनेरियो में अगर चार्जशीट है within ten year of the span की जब वापस से वो क्राइम जो है कमिट किया गया है और कोर्ट ने जो है प्रसंज्ञान ले रखा है ऑलरेडी उस चीज़ का, जिसमें economic offences भी जो है इंक्लूड है, तो वहाँ पर ऐसा माना जाएगा कि आपने एक organised crime जो है कमिट किया है। बट इम्प्रिजनमेंट कितने का है यहाँ पर, तीन साल का ऑफेंस कॉग्निजेबल है, मीन्स पुलिस डायरेक्टली जो है एक्ट अपॉन कर सकती है without taking any permission from the magistrate. In cognizable offences the police can act upon without permission from the magistrate. Clear हो गया। पनिशमेंट है तीन साल का, कैटेगरी ऑफ ऑफेंसेस भी हमें क्लियर हो गया। और कोई भी एक्टिविटी आप कर रहे हो जो कि अनलॉफुल एक्टिविटी है वो अपने आप में ही क्राइम को बनाएगी, बट अगर वो एक्टिविटी दोबारा जो है रिपीट हो गई है फर्स्ट एक्टिविटी के कंप्लीशंस के दौरान, मीन्स उसकी प्रोसीडिंग चल रही है कोर्ट ऑफ लॉ में फॉर योर प्रोसिक्यूशन, तो उस सिनेरियो में ये एक्टिविटी जो दूसरी है वो कहलाएगी कंटिन्यूइंग unlawful activity, तभी जो है ये सेक्शन अप्लाई होगा कंसर्न अक्यूज के ऊपर, अदरवाइज अप्लाई नहीं होगा। उदाहरण के लिए मान लो किसी आदमी ने kidnapping कर लिया तो ये पहला अपराध है, कोई दिक्कत नहीं, पर उसमें वो चार्जशीट हो गया, केस अभी चल रहा है और उसके पेंडिंग रहते हुए दू-, दूसरा जो है अपराध कर लिया उसी नेचर का, kidnapping क्या है बेसिकली और organised crime, तो उस सिनेरियो में चूंकि unlawful activity वापस से जो है ये कमिट हुई है और कंटिन्यूइंग जो है ये है within a period of ten years जहाँ से फर्स्ट क्राइम जो है कमिट हुआ था, तो वहाँ पर सब क्लॉज 2 के हिसाब से जो कंसर्न व्यक्ति होगा वो organised crime के लिए भी जिम्मेदार होगा और उस पर section 111 BNS का जो है लगाया जा सकेगा। और economic offences क्या है? पहला तो है क्रिमिनल ब्रीच ऑफ ट्रस्ट, ये तो बहुत कॉमनली चीज़ है कि किसी का जो है पैसा आपने हजम कर लिया वाइल एक्टिंग डिसऑनेस्टली और फ्रॉडुलेंटली, क्लियर हो गया, तो सिंपल सी बात है। दूसरा है फॉर्जरी, तीसरा है counterfeiting of currency note की भाई गलत सलत नोट जो है छाप लिए किसी देश के, या बैंक नोट या गवर्नमेंट स्टैम्प या हवाला ट्रांजेक्शन या मास मार्केटिंग ऑफ फ्रॉड और running any scheme to defraud several person. कुछ लोग हैं जो स्कीमें लगाते रहते हैं इस तरह से लोगों को डिफ्रॉड करने के लिए, क्लियर है। तो ऐसे लोग जो स्कीमें लगाते हैं लोगों को डिफ्रॉड करने के लिए वो भी economic offence की कैटेगरी में आएंगे। इसके अलावा doing any act in any manner with a view to defraud any bank, ऐसा कोई भी एक्टिविटी करना कि आप बैंक को जो है डिफ्रॉड कर लो, क्लियर है, या किसी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन को आप उसके साथ जो है आप डिफ्रॉड कर लो, या ऐसा कोई भी इंस्टीट्यूशन है या संस्थान है जिसके साथ आपने चीट किया है to obtain the monetary benefit in any form, तो ऐसा ऑफेंस जो है कहलाएगा economic offence. क्लियर हो गया आपको? ये चीज़ सिंपल है जो आपको जो है समझनी होगी ताकि आपको दिक्कत नहीं है। तो अपन यहाँ पर समाप्त करेंगे इसको एक बार। पहला तो फैक्ट ये कि kidnapping, robbery, vehicle theft, extortion, land grabbing, contract killing, economic offences, cyber crime, trafficking of persons, drugs, weapons और illicit goods या services में डील करना, या human trafficking करना फॉर prostitution और फॉर ransom, किसी व्यक्ति विशेष के द्वारा या किसी ग्रुप के द्वारा जो कि एक्ट कर रहा है खुद से या किसी समूह में, जिसका अल्टीमेट ऑब्जेक्ट क्या है to have the financial benefit, तो वहाँ पर ऐसा क्राइम organised crime होगा। पर शर्त यही है कि वो क्राइम रिपीट होना चाहिए। दूसरी बात, उस कैटेगरी में आना चाहिए जो मैंने आपको डिफाइन कर रखी है। तीसरी बात, जो फर्स्ट क्राइम है उसके संबंध में व्यक्ति चार्जशीट होना चाहिए, उसके 10 साल के अंदर अंदर वही एक्टिविटी अगर दोबारा वो दोहराता है then it will be a continuing unlawful activity, then he could be prosecuted for section 111 of BNS violation. Clear हो गया। और इसके अलावा अगर आपको ये सेक्शन पूरा समझना है तो आपको organised crime syndicate, continuing unlawful activity और economic offences को भी जो है पढ़ना पड़ेगा, ताकि जब आप एग्जाम में लिखो तो आपको दिक्कत नहीं है।
सब क्लॉज 2 ये कहता है कि हुएवर कमिट्स, जो कि कमिट करेगा organised crime को, if such offence has resulted in death of any person, कि आपने क्राइम किया और क्राइम करते हुए किसी की मौत हो गई, तो वहाँ पर कंसर्न व्यक्ति जो है पनिश्ड होगा विद डेथ और इम्प्रिजनमेंट फॉर लाइफ से, और इसके अलावा फाइन भी यहाँ पर होगा, बट वो फाइन 10 लाख से कम नहीं होगा। क्लियर है? और दूसरी बात है कि इन एनी अदर केस जहाँ पर वो व्यक्ति की मृत्यु नहीं हुई है पर उसको हर्ट कॉज हुई है या कोई नुकसान उसका हो गया है, तो वहाँ पर जो टर्म ऑफ इम्प्रिजनमेंट है वो 5 साल से कम नहीं होगा, बट जिसको लाइफ इम्प्रिजनमेंट तक एक्सटेंड कर सकते हैं, और यहाँ उसको फाइन भी देना होगा जो 5 लाख से कम नहीं होगा। क्लियर हो गया आपको? तो कुल मिला के भाई हमने आज सब क्लॉज 1 जो है पढ़ा, सब क्लॉज 2 जो है पढ़ा, इसमें हमने परिभाषा को समझा और पनिशमेंट क्या है उसको समझा। अब नेक्स्ट क्लास में जो है हम पढ़ने वाले हैं sub clause 3, 4, 5, 6 and 7 को ऑफ section 111 ऑफ BNS, ताकि हमको और जो है क्लियरिटी सब्जेक्ट पे जो है आएगी। तो जल्दी मिलेंगे अपन नेक्स्ट क्लास में। कोई भी क्वेरी हो भाई कमेंट बॉक्स में लिख दिया करो, ताकि अभी तो अपन चल रहे हैं, अ, इन द कंसर्न क्लासेस जहां पर हम केवल थ्योरेटिकल पर्सपेक्टिव में जो है डिस्कस कर रहे हैं सब्जेक्ट को। जब थ्योरी जो है क्लियर हो जाएगी आपको तो फिर उसका प्रैक्टिकल पार्ट भी जो है मैं लगातार जो है डिस्कस करता रहूँगा। तो इसलिए मेरा वीडियो जो है अब दो पार्ट्स में आता है। पहला पार्ट तो थ्योरेटिकल है जो आता है रात 8 बजे, और दूसरा पार्ट जो है वो प्रैक्टिकल कॉन्सेप्ट्स पर है उन्हीं कंटेंट के, कि प्रैक्टिकल जो है कैसे अप्लाई करना है आपको। अब जैसे आपने छो-, छोड़ दिया पढ़ के तो इससे पास तो हो जाओगे, नंबर भी एग्जाम में आ जाएंगे, पर रोटी खाने के लिए दिमाग चलाना पड़ता है भाई। ऐसे रोटियां नहीं मिलती हैं। ये सब कहने की बातें हैं कि लॉ कर लो और ये पढ़ लो और वो पढ़ लो, फ़ायदा हो जाएगा। और इवन इसको पढ़ के जज भी बन जाओगे तो लोग गालियाँ बकेंगे बाहर कि साला ये फोटो जज, साला इसको कुछ आता नहीं बैठ के। मैं बता रहा हूँ फैक्ट बात ये है, लोग ऐसा ही बोलते हैं बाहर जाके, मानो चाहे मत मानो। और अगर पढ़ोगे, लिटरेट करोगे अपने आप को और प्रैक्टिकल चीज़ सीखोगे तो लोग वास्तव में बोलेंगे यार जज हो तो ऐसा हो, इसकी कोर्ट में जाओ तो क्या डिसीजन मिलता है। तो दोनों को पढ़ना पड़ेगा, जजों को भी और वकीलों को भी, तभी समाज का भला कर पाएंगे। और अगर प्रैक्टिकल नहीं समझा तो वही हाल हो जाएगा जो डॉक्टरों ने कर रखा है प्लांटों का, बस वो पढ़ लिया हीमोग्लोबिन 11, अरे इसके ठोक दें इंजेक्शन। अरे भाई उसमें एक चीज़ लिखी होती है कि do the clinical corroboration, अगर पेशेंट बिल्कुल ठीक है तो रीडिंग कम भी है तब भी काम चल सकता है। तो थ्योरेटिकल अपनी जगह ठीक है, थ्योरी क्लियर होनी चाहिए कि भाई कैटेगरी क्या है, वो तो अपने को उठाना यहीं से पड़ेगा, बट प्रैक्टिकल अप्लाई कैसे करना है वो समझना पड़ेगा। मान लो यही केस अपन डील कर रहे हैं प्रैक्टिकली, अब सामने आपके केस आ गया kidnapping का और अल्टीमेटली उस व्यक्ति पे 111 BNS लगा रखा है। अब आपको लगेगा भाई kidnapping भी है या कैटेगरी भी है, डिफाइन भी है, तो ये बचेगा कैसे? तो बचने का रास्ता क्या है इसके आगे वाले पार्ट में। ओके, पार्लियामेंट एक जगह पर रास्ता <laughs> बंद करती है तो दूसरी जगह पर रास्ता खोल भी रहती है। तो उसमें उन्होंने क्या लिखा है कि यदि आपने क्राइम किया है और वो क्राइम की कैटेगरी यहाँ पर है, उदाहरण के लिए kidnapping किया, कैटेगरी भी आ गई, क्लियर हो गया ना आपको। अब वापस से वो क्राइम करते हो तो आप जिम्मेदार हो गए, पर कब? जब पहले क्राइम में आप चार्जशीटेड हो। अगर उसमें एफ आई आर आ गई, बरी हो गए तो बचेगा।
और दूसरा क्राइम जो है वो उस चार्जशीट के 10 साल के अंदर अंदर हुआ है, then it will become the proper continuing unlawful activity, जो कि एक आवश्यक तत्व है to constitute the alleged offence of organised crime. Clear हो गया आपको? तो ये थ्योरेटिकल भी हो गया और प्रैक्टिकल भी हो गया। तो हमको दोनों ही कंसेप्ट क्लियर होने चाहिए, अदरवाइज हम लोग फाइट नहीं कर पाएंगे। क्लियर होगा ना आपको? डरने का नहीं है, लड़ने का है। क्लियर है? तो अब पढ़ेंगे अपन सब क्लॉज 3 4 5 6 7 को पढ़ के आना भाई। मिलते हैं अपन नेक्स्ट क्लास के अंदर। और लाइव क्लासेस हैं, इसका फ़ायदा उठाओ ताकि आपको अधिक से अधिक जो है सीखने को मिले, ताकि दिक्कत अपने को कहीं नहीं पड़े। क्लियर है? तो मिलते हैं अपन, टिल then जय हिंद, जय भारत।